श्रीगंगानगर में आखिरी दिन सैकड़ों प्रत्याशियों की रेलमपेल, पुलिस ने जिला परिषद के सभी मार्ग पर की बेरीकेटिंग, केवल उम्मीदवारों को ही प्रवेश। श्रीगंगानगर में नामांकन दाखिल करने के आज आखिरी दिन उम्मीदवारों की जिला परिषद परिसर में भीड़ उमड़ पड़ी। भाजपा और कांग्रेस के अधिकृत प्रत्याशियों के साथ साथ सैकड़ों बागी और निर्दलीय उम्मीदवारों ने पर्चे दाखिल किए। पुलिस ने परिषद के सभी मार्गों पर बेरीकेटिंग कर रखी थी। केवल उम्मीदवारों को ही प्रवेश की अनुमति थी। रिटर्निंग अधिकारी द्वारा नियुक्त किए गए चार एआरओ के समक्ष उम्मीदवारों की लंबी लाइन लग गई। दोपहर तक सैकड़ों उम्मीदवारों ने अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया था। भाजपा ने देर रात अपने तिरपन उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी। वहीं कांग्रेस नामांकन के अंतिम दिन भी दोपहर एक बजे तक लिस्ट जारी नहीं कर पाई। हालांकि कांग्रेस के नेताओं ने जिन लोगों को टिकट देना था उन्हें फोन करके ये सूचना दे दी थी कि उन्हें टिकट मिल गया है और वे अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दे, सिंबल उन्हें बाद में दे दिया जाएगा। कांग्रेस में इस बात को लेकर भय देखा गया कि यदि सूची पहले जारी की गई तो जबरदस्त बगावत हो जाएगी, इसलिए सूची को रोके रखा। हालांकि निर्दलीय उम्मीदवारों ने भी काफी संख्या में अपने नामांकन पत्र दाखिल कर दिए हैं। दोपहर तक कांग्रेस, भाजपा निर्दलीय तौर पर उम्मीदवार अपने नामांकन दाखिल कर रहे थे। सुबह से यहां उम्मीदवारों ने आना शुरू कर दिया था। अनेक उम्मीदवार वार्ड से ही अपने समर्थकों के साथ पैदल चलते हुए आए और कुछ ढोल बजाते हुए काफी भीड़ लिए हुए यहां नगर परिषद पहुंचे। आपको बता दें कि यहां सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए गए थे। पुलिस प्रशासन की ओर से आज जिला परिषद परिसर में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। कई थानाधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई थी। कृषि विभाग के एक कमरे में एआरओ और एसडीएम मुकेश बारहट, जिला परिषद के अलग अलग कमरों में एआरओ, तहसीलदार संजय अग्रवाल, प्रतिष्ठा पिलानिया, पदमपुर एसडीएम नामांकन पत्र ले रहे थे। अलग अलग जगहों पर पुलिसकर्मियों की तैनाती भी की गई थी।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।